अस्सलामुअलैकुम, welcome back to another video. तो आज जो है मटन पाए बनेंगे। तो पाए जो है पहले तो हम गला लेते हैं और उसका बघार अलग बनाएँगे। तो वैसा नहीं, थोड़ा सा डिफरेंट है ये रेसिपी। तो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर पायों के लिए पहले कुकर रख दें चूल्हे पर, उसमें डाल देंगे तेल। तेल जो है मैंने वन फोर्थ कप जितना लिया हुआ है तेल, और उसमें डाल देंगे तीन प्याज और बकरे के पाए जो है अच्छी तरीके से मैंने धो लिया, आटा लगाकर और थोड़ा सा जितना भी कालापन उसका जा सकता है उस तरह से धो लीजिएगा। और अगर आपने वीडियो पहले वाली नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है पाए की रेसिपीज़ की, तो वो भी जाके ज़रूर देख लीजिए। हैदराबादी मलाई पाए और नॉर्मल सालन और पाए की निहारी भी। तो यहाँ पर तेल जब गर्म हुआ उसमें डाल दिए तीन बड़े प्याज। तो वन फोर्थ कप से थोड़ा सा ऊपर नीचे कर सकते हो आप। थोड़ा सा इसको बस हल्का सा नमक डाल दीजिएगा। आधा चम्मच के करीब मैंने नमक डाला प्याज डालने के बाद। स्लाइस की हुई प्याज डाली और उसके बाद हल्का सा नमक डाल के इसको फ्राई कर लेंगे। नमक डालने से क्या होता है, जल्दी प्याज फ्राई हो जाती है, तो इस वजह से यहाँ पर नमक डाल दिया। तो अब इसको देखिए अच्छे से सुनहरी होने तक इसको भूनेंगे। प्याज हो गई फ्राई, तो साइड में जो है पानी रख दिया है और यहाँ पर जो है पाए डाल देंगे। और पाए डाल दीजिए। पाए डालने के बाद अक्सर यहाँ पर लोग पाए डालते ही फ़ौरन ही पानी डाल देते हैं। थोड़ा सा पाए का पानी सुखा दीजिए, मुश्किल से एक या फिर डेढ़ मिनट लगेगा। और उसके बाद खड़े मसाले, खड़े मसालों में है तेज़ पत्ता, बे लीफ और एक मोटी काली इलायची वो, और दो तीन जो है लौंग और दो इंच का टुकड़ा जो है सिनेमन का और दो हरी इलायची, ये डाल दी गरम मसालों में। ये डालने के बाद इसको हल्का सा बस भूनेंगे एक, एक आधी मिनट के लिए, ताकि पाए का पानी जितना मौजूद है वो ख़त्म हो जाए, अच्छे से भुन जाए पाए। तो यहाँ पर अगर आपके पाए सख्त हैं तो उसमें आप थोड़े से चावल जो है, एक आधा चम्मच के करीब चावल भी डालते हैं लोग और सुपारी भी डालते हैं, पान में खाने वाली सुपारी वो भी डालते हैं अगर बड़े बकरे के पाए हों तो। तो यहाँ पर क्या कीजिए, अदरक लहसुन हरा धनिया का पेस्ट मैंने डाल दिया दो से तीन टेबलस्पून। अब अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं तो दो टेबलस्पून काफ़ी रहेगा। थोड़ा सा पानी में डाइल्यूट करके डालिएगा, एकदम थिक पेस्ट कभी भी ना डालिए। तो ये डालने के बाद अदरक लहसुन भून लिया, भूनने के बाद जो है सूखे मसाले जाएंगे गिन चुन के चार या पाँच। तो डेढ़ चम्मच जो है लाल मिर्च का, इसकी रंगत भी अच्छी है और तीखापन भी अच्छा है। तो यहाँ पर हल्दी डाल दी आधा चम्मच और धनिया पाउडर डाल दिया वन टीस्पून भर के, ये डाल दिया और इसको भूनेंगे जब तक कि थोड़ी सी कच्ची महक नहीं ख़त्म हो जाती। हल्का सा बस भून लेंगे।
तो यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून जितना दही अंदाज़न थोड़ा सा डाल दीजिएगा। दही डालने के बाद अच्छे से भून लिया, अच्छे से तेल ऊपर आ चुका है। तो यहाँ पर दो कप, दो से या फिर तीन कप पानी होगा ये, गर्म पानी। तो ये डाल दूँगी और कुकर का ढक्कन लगा देंगे और कम अज़ कम इसको आधे घंटे के लिए पका दी, पका लीजिएगा। और थोड़ा सा आप नमक भी डाल सकते हो इस वक्त। गर्म पानी ही डालिएगा, ठंडा पानी नहीं। तो गर्म पानी डाल दिया दो से तीन कप जितना। तो इसको कुकर का ढक्कन लगा देंगे और कम अज़ कम आठ से दस सीटी आने देंगे। और यहाँ पर खोपरा जो है, एक मुट्ठी भर खोपरा और आठ दस बादाम डाल दिए और इस तरह से ड्राई रोस्ट कर लिया और इसका पाउडर बना लेंगे। तो भून के जब पीसते हैं तो बहुत सौंधी सौंधा सा ये पेस्ट हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला और एक फाइन सा पेस्ट इसका बना लिया। पाए अच्छे से गल चुके हैं। थोड़ी सी इसकी ग्रेवी के लिए थोड़ा सा गाढ़ापन लाने के लिए सालन में तो खोपरा और बादाम का जो है पेस्ट अब डाल देंगे इसमें। तो भूनने से क्या होता है कि प्याज, खोपरे का जो है कच्ची महक नहीं आती तो इस वजह से भूना करें खोपरे को। तो देखिए, अच्छे से बस ये डाल दिया और थोड़ा सा आधा कप जितना पानी डाल देंगे। आधा कप पानी डाल दिया। कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। तो मिक्स कीजिए और नमक डालेंगे इसमें अब। तो नारियल डालने के बाद हल्का सा गरम मसाला डाल दिया, वन फोर टीस्पून जितना, और कसूरी मेथी ये डाल दी, वन टीस्पून जितनी। ये डालने के बाद इसमें डाल देंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग अंदाज़न हाथ से डाला करें कभी भी नमक, अंदाज़ा रहेगा आपको। तो ये डालने के बाद बारीक आंच पर एकदम लो फ्लेम पर इसको ढक्कन ऊपर से हल्का सा बंद कीजिए और कम से कम पाँच छः मिनट पका लीजिए और रोगन इतने में ऊपर आ चुका होगा आपका। तो यहाँ पर ये पाए का सालन जो है बनकर तैयार है। इसको चावल के साथ या फिर नान के साथ या फिर बघारे चावल खुशका जिसे कहा जाता है, खुशका राइस के साथ सर्व करें। बहुत ही बेहतरीन किस्म का ये सालन जो है बनकर तैयार हो जाएगा। इसको सर्व कर देंगे गर्मा गर्म और उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, नए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए फैमिली में, फ्रेंड्स में, रिलेटिव्स में, ताकि वो भी बना के खा सकें। और मैंने ग्रेनोला बार्स भी डाले हुए हैं, बहुत हेल्दी है इस मौसम के लिए, वो भी बना के ज़रूर खाइएगा। और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए और इंस्टा पे फॉलो कर दीजिए, फेसबुक पे भी फॉलो कर दीजिए। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए ऐसे ही बनाइएगा, खाइएगा, एंजॉय कीजिए। और बाकी सारी रेसिपीज़ जो भी मैंने अपलोड की है वो भी जाके ज़रूर देख लीजिए। अल्लाह हाफिज़।